तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन से फॉर्मेट में आपके बुक को जो है आपको एक्सपोर्ट करना चाहिए जब आप अपना ई बुक जो है अपलोड करने वाले हैं online प्लेटफॉर्म पर। ये वीडियो हमारे एक वीडियो कोर्स से लिया गया है, तो अगर आप इस वीडियो कोर्स को करना चाहते हैं या इसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे टीम के साथ स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि बहुत सारे फॉर्मेट्स होते हैं। यहाँ पे मैं दो तरीके के फॉर्मेट्स के बारे में बात करूंगा। स्पेसिफिकली जो होता है, आप किसी को अगर शेयर करना चाहते हैं, मोबाइल पे खोलना चाहते हैं, प्रिंट आउट करना चाहते हैं, तो उसके लिए अलग हो जाएगा। पर अगर आप ई रीडर पे उसको ओपन अप करना चाहते हैं तो बहुत बार वो फॉर्मेट उसमें सपोर्ट नहीं करता है। तो यहाँ पे अगर आप किंडल के लिए अपलोड करना चाहते हैं या किसी भी ई रीडर के लिए अगर आप बनाना चाहते हैं अपनी ई बुक को, तो यहाँ पे आपको ई पब यानी ई पब्लिकेशन, यानी जितने भी पब्लिकेशन होता है उसमें ई पब का फॉर्मेट इस्तेमाल किया जाता है, या मोबी फॉर्मेट। ये दो जो फॉर्मेट है इसका मतलब हो जाता है ई पब्लिकेशन, और ये मोबी फॉर्मेट जो है ये स्पेसिफिकली अमेजोन का जो किंडल आता है उसके लिए ये फॉर्मेट बनाया गया है। और उसी के साथ साथ आप अगर किसी भी डिवाइस में ओपन अप करना चाहते हैं, कंप्यूटर में ओपन अप करना चाहते हैं, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्मेट जो होता है वो है पीडीएफ। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो जाता है कि जब हम ईपब या मोबी में इसको बनाते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं तो ये स्पेसिफिकली किंडल के लिए होता है, और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि ये स्मॉल साइज में या छोटे साइज में आपका बन जाता है, यानी दो किलो, दो मेगाबाइट या सात सौ के बी, आठ सौ के बी में आपका जो पूरा बुक है, पाँच सौ पेज का जो बुक है वो आप इसमें एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसी जगह पे यहाँ पे पीडीएफ में भी आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, पर प्रॉब्लम ये हो जाता है कि आपका फाइल साइज जो है वो आपका बहुत बड़ा हो जाएगा। यानी अगर आप वही बुक अगर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं चार सौ पाँच सौ पेज का, तो यहाँ पे आपका चालीस एम बी हो जाएगा या छत्तीस एम बी हो जाएगा। तो ये एक ऑप्शन हो जाता है। ये टिपिकली कोई भी कंप्यूटर में ये सपोर्ट करता है। ईपब और मोबी जो है वो कंप्यूटर में या हर एक बार आपके कंप्यूटर में या मोबाइल में सपोर्ट नहीं करेगा, उसके लिए अगर अलग से आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ता है। या आप पीडीएफ फॉर्मेट में तभी एक्सपोर्ट कीजिए जब आप अपने खुद के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इसको यूज़ करना चाहते हैं। ज़्यादा इंट्यूटिव नहीं होता, ज़्यादा रिस्पॉन्सिव नहीं होता है, जो आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है ईपब या मोबी पे।